हेलो दोस्तों, अगर आपको पेटीएम में कुछ इस तरह का एरर शो हो रहा है, the document is already in use, please try with a different document, तो आप इस प्रॉब्लम को बहुत ही आसानी से फिक्स कर सकते हैं। लेकिन कैसे? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही इसी एरर के बारे में बात करने वाले हैं। The document is already in use, please try with a different document. तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है या फिक्स करना है इसके बारे में। तो दोस्तों, अगर आप इस प्रॉब्लम को फिक्स करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको एक काम करना होगा, आपको पेटीएम के कस्टमर केयर के नंबर पर कॉल करके बात करना होगा और आपको बताना होगा कि मैं KYC करना चाहता हूँ अपने आधार कार्ड से, लेकिन मुझे यह प्रॉब्लम या एरर शो हो रहा है। तो वह आपको पेटीएम कस्टमर केयर वाले आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपके मोबाइल नंबर पर एक लिंक भेजेंगे, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो आप सीधे पेटीएम में लॉगिन कर जाएंगे, जैसा कि हम आपको स्क्रीन पर करके दिखाते हैं। तो इसके लिए हम अपने फ़ोन के मैसेज बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो मैसेज बॉक्स को ओपन करते हैं। मैसेज बॉक्स को ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे एक लिंक मुझे कस्टमर केयर पेटीएम से की तरफ से आया हुआ है और इस लिंक पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा पेटीएम में लॉगिन कर जाऊँगा। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद इसे ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही यहाँ पर ओपन पर क्लिक करूँगा दोस्तों, यहाँ पर पेटीएम में मैं वापस आ जाऊँगा और यहाँ पर एक सपोर्ट टिकट आप देख रहे हैं पहले से आ रखा हुआ है। अब आपको क्या करना है, आपको इस सपोर्ट टिकट पर क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों, ये सपोर्ट टिकट आपको तभी मिलेगा जब आप कस्टमर केयर से यानी पेटीएम कस्टमर केयर को अपनी प्रॉब्लम बताएंगे तो ही आपको ये शो होगा और आपको मैसेज आएगा। अब आपको इसको ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेना है। ओपन पर फिर से क्लिक करेंगे, अलाउ कर अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। थोड़ा इंतज़ार करते हैं, अभी ये प्रोसेस हो रहा है। तो दोस्तों, जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज शो होगा और यहाँ पर बताया गया है कैसे आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करना है। यहाँ पर आपसे आधार कार्ड मांगा गया है, मतलब आधार कार्ड की इमेज मांगी गई है, और दूसरा your selfie with your KYC document, मतलब आपको अपनी सेल्फी खींचनी है आधार कार्ड के साथ। तो दोस्तों, आप यहाँ पर दोनों डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे। पहला जो है आधार कार्ड इमेज, दूसरा है your selfie with your KYC document. दोनों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आप नीचे देखेंगे तो एक प्लस का आइकॉन आपको मिलेगा, वहाँ पर क्लिक करने के बाद आप बहुत ही आसानी से अपने फ़ोन की गैलरी में चले जाएंगे। वहाँ से आपको दोनों डॉक्यूमेंट को क्लिक करके अपलोड कर देना है। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं कैसे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। दोस्तों, थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो देखेंगे यहाँ पर एक प्लस का आइकॉन बना हुआ है, आपको प्लस आइकॉन पर क्लिक कर देना है।
क्लिक करते ही आप फ़ोन के गैलरी में आएंगे, आप उस डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करेंगे जिस डॉक्यूमेंट को आप अपलोड करना चाहते हैं। तो सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने मोबाइल स्क्रीन पर अपलोड का ऑप्शन जो दिखेगा वहां पर क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। उसके बाद दोबारा से आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो आप दोबारा से प्लस आइकॉन पर क्लिक करेंगे और दोबारा से डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। दोनों डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद आपको एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चलिए हम एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर सेंडिंग प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको थोड़ा इंतज़ार करना है, तो हम चलिए थोड़ा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी भी ये प्रोसेस हो रहा है, तो अभी इसे प्रोसेस होने देते हैं। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों डॉक्यूमेंट सेंड हो चुका है। अब आपको 24 घंटे इंतज़ार करना है। पेटीएम टीम आपसे संपर्क करेगी या हो सकता नहीं भी करे, लेकिन आपकी जो प्रॉब्लम है वह 24 घंटे में सॉल्व कर दी जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। Thank you for watching.